चित्रों की सहायता से वाक्य पढ़ना। आज हम वाक्य पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन इन वाक्यों के बारे में मजेदार बात यह है कि इन वाक्यों में कुछ शब्दों के बजाय चित्र दिए गए हैं। आपको चित्रों के नामों का उच्चारण करके वाक्यों को पढ़ना है और इन्हें अपनी नोटबुक में भी लिखना है। कौन शुरू करेगा? मैडम, मैं पढ़ती हूँ। आयशा, तुम्हें इन वाक्यों को पढ़ना है और उन्हें बोर्ड पर लिखना भी होगा। ठीक है मैडम। मेरा पसंदीदा पक्षी तोता है। मैं तोते के लिए एक पिंजरा लाई। तोते की चोंच लाल है। ये लाल मिर्च और अमरूद खाता है। बहुत अच्छा आयशा। अब सुषमा, आओ और अगले वाक्यों को पढ़ो और लिखो। जी मैडम जी। माँ बाजार से कद्दू, मिर्च, भिंडी और मूली लाई। दीदी ने सब्जियाँ धोई। दादी ने चाकू लिया और कद्दू और मिर्च को काटा। आज पिताजी भोजन की थाली देखकर खुश हुए। अब हम वाक्यों का एक और समान खेल खेलने जा रहे हैं। इसमें आपको एक दृश्य दिखाई देगा जिसमें हो रहे कार्य को आपको पहचान कर वाक्य बनाने हैं और उन्हें अपनी नोटबुक में लिखने हैं। इस पहले दृश्य को देखो। मैडम, ये वाक्य इस प्रकार है, मोर अपने पंख फैलाकर नाच रहा है। बढ़िया आयशा। अब अगला दृश्य देखिए और हर कोई मुझे एक वाक्य सुनाएगा। एक लड़का कूड़ेदान में कचरा फेंक रहा है। मैडम, ये वाक्य है, बच्चे School जा रहे हैं। मैडम, इस दृश्य में दिखाया गया है कि एक लड़की टांकी में पानी भर रही है। मैडम, ये वाक्य इस प्रकार होगा, दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। मैडम, दृश्य में जादूगर जादू का खेल दिखा रहा है।
मैडम, इस दृश्य के अनुसार एक लड़की पेड़ के नीचे गिरे हुए फूलों को उठा रही है। ये दृश्य है कुम्हार घड़ा बना रहा है। मैडम, इस दृश्य में शेर दहाड़ रहा है। बढ़िया, सभी ने बहुत अच्छी कोशिश की। अब इन सभी वाक्यों को अपनी नोटबुक में लिखो।